हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट मेरे वीडियो क्लास में आपने वुल ANIMAL FIBER के बारे में इसका origin, type of wool, sources of wool और आ, के बारे में आपने सारा डिटेल में पढ़ा है और इसी के साथ में आपने क्लासेस ऑफ वुल को भी डिटेल में समझा है। आज की मेरे इस क्लास में काइंड ऑफ वुल फाइबर्स के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। इससे पहले टाइप ऑफ वुल में जैसे आ, मैं थोड़ा सा इसमें बता दूँ, यानी फोर मेनली होते हैं। एक होते हैं लॉन्ग वुल, दूसरा होता है लॉन्ग वुल, सेकंड है medium wool, fine wool and hair wool. इन चारों तरह की जो वुल होती है या ऊन होती है, यानी long, medium, fine and hair wool, इनके अलग-अलग यूज़ होते हैं और वो ऊन की क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करती है। इसी के साथ में नेक्स्ट हमारा वो रहेगा कि टाइप ऑफ वुल यार्न क्या, कितने प्रकार के होते हैं, यानी वुल जो है वो मेनली दो तरह के इसके यार्न होते हैं। एक वुलन यार्न जो कि थिक होते हैं, thick and fiber in woolen yarn are held loosely and subjected to only limited twist during spinning. The, uh, spinning. These yarn are woven into thick, uh, bulky material. यानी दो तरह के हम जब पूरी जब भी हम ऊनी वस्त्रों की निर्माण प्रक्रिया के ऊपर जब हम जाते हैं तो उससे पहले हमें ऊन के ऊनी वस्त्रों के जो है उसको किस तरह से वो रेशे बनते हैं उनको हमें फोकस करना है। तो फर्स्ट मैंने आपको बताया वुलन यार्न, ये ऊनी वस्त्र छोटे-छोटे रेशों से तैयार किए जाते हैं। रेशों को धुनने के बाद में सीधे इनकी कताई कर दी जाती है। इनकी बटाई भी कम या नौ नहीं के बराबर की जाती है, जिससे वस्त्र कम मजबूत बनते हैं। दूसरा, ये जो होते हैं इन पे हल्की डिज़ाइन से बुनाई की जाती है। ये देखने में कम आकर्षक लगते हैं। वस्त्र में दबाव पड़ने से ये खिंच जाते हैं और इसके कारण से ये ढीले भी हो जाते हैं। इनकी जो सरफेस होती है उस पर रोए रहते हैं। इसको फ्यूजीनेस भी कहते हैं। इससे जो है ये वस्त्र बहुत ज़्यादा गर्माहट प्रदान करते हैं। इससे कम मूल्य के स्वेटर्स वगैरह तैयार किए जाते हैं। बनियान, कंबल, शॉल, पुलावर, पुलोवर और कार्डिगन आदि भी इसमें इसे बनाए जाते हैं। देखिए आप दो तरह के जो हैं सॉफ्ट यार्न और वर्स्टेड यार्न, ये आप पिक्चर में आप देखिए दो तरह के हैं। सॉफ्ट जो होते हैं या वुलन जो होते हैं वो इस तरह से दिखाई देंगे और वर्स्टेड जो होते हैं वो इस तरह से बिल्कुल जमे हुए दिखाई देंगे, दे रहे हैं आपको। सेकंड हम हमारा है वर्स्टेड यार्न।
वर्स्टेड यार्न जो होते हैं, इनमें वस्त्र बनाने के लिए लंबे रेशों को छांट कर अलग रखा जाता है। रेशों को धुनाई प्रक्रिया के बाद में इनकी कॉम्बिंग की जाती है, जिससे रेशे पूर्णतः समान पैरेलल हो जाते हैं। इनमें सघन बुनाई द्वारा आकर्षक डिज़ाइन के हल्के, मजबूत और टिकाऊ वस्त्र बनाए जाते हैं। ये रेशे लंबे, मजबूत और उच्च क्वालिटी के होते हैं। इनसे गर्म सूट, चेस्टर, जैकेट, ओवरकोट आदि बनाए जाते हैं। ये इनकी जो सरफेस होती है बहुत ज़्यादा चिकनी होएगी और इसलिए इनके जो सरफेस पे धूल कण, मिट्टी, गंदगी बहुत ज़्यादा चिपकती नहीं है और जब भी यदि कोई इस पर स्टेन लग जाता है तो वो आसानी से छूट जाता है। अब इनको हम दोनों को कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, थोड़ा सा इसको और मैं डिटेल में बताऊं। जैसे आप दो हम यदि इनको क्लासिफिकेशन करते हैं, एक वुलन फैब्रिक और दूसरा होता है वर्स्टेड। वुलन जो फैब्रिक होते हैं वो छोटे रेशों से बनाए जाते हैं, जबकि वर्स्टेड जो होते हैं वो लंबे रेशों से तैयार किए जाते हैं। वुलन जो होते हैं उसमें घुंघराले घुमाव ज़्यादा होते हैं, जबकि वर्स्टेड स्ट्रेट होते हैं। वुलन फैब्रिक के रेशों समानांतर किया जाता है और उसके बाद में उनकी कताई की जाती है। इसमें वर्स्टेड में रेशों की कार्डिंग के पश्चात कॉम्बिंग प्रक्रिया की जाती है और उसके बाद में उनको पैरेलल किया जाता है। वुलन फैब्रिक्स जो यान होते हैं वो समानांतर समानांतर होते हैं, पूरी तरह से नहीं, आंशिक रूप से, जबकि वर्स्टेड पूर्णतः समानांतर होते हैं। नेक्स्ट है वुलन की बटाई अधिक नहीं की जाती और इनमें ऐंठन कम होती है, जबकि वर्स्टेड इन्हें ट्विस्ट किया जाता है और इनमें ऐंठन भी अधिक होती है। वुलन जो होते कम मजबूत होते हैं, वर्स्टेड अधिक मजबूत होते हैं। वुलन जो होते हैं इसमें रोएं उठने से ये फ्यूजी, इसमें फ्यूजीनेस फ्यूजियर से दिखाई देते हैं और इनका जो सरफेस होता है वो खुरदरा हो जाता है, जबकि वर्स्टेड का जो सरफेस होता है वो चिकना और आकर्षक होता है। नेक्स्ट है वुलन जो होते हैं वस्त्र वो ढीले होते हैं और इनकी कार्य क्षमता कम हो जाती है, जबकि वर्स्टेड टिकाऊ और मजबूत होते हैं। नेक्स्ट है जो वुलन जो फैब्रिक्स होते हैं वो भारी होते हैं, मुलायम होते हैं, जबकि वर्स्टेड हल्के होते हैं। नेक्स्ट है इनके जो वुलन जो फैब्रिक्स होते हैं ये खुरदरे होने के कारण इसमें धूल, गंदगी, मिट्टी बहुत जल्दी प्रवेश कर जाते हैं और ये गंदे भी अधिक होते हैं, जबकि इनकी जो वर्स्टेड होते हैं, इनका सरफेस चिकना होता है, इसके कारण से धूल मिट्टी इनमें बहुत ज़्यादा प्रवेश नहीं कर पाती और ये जल्दी गंदे नहीं होते हैं। नेक्स्ट है वुलन जो होते हैं, इन पे दबाव पड़ने पर वस्त्रों का आकार चेंज हो जाता है, रेशे खिंच जाते हैं और वापस अपनी आकृति में नहीं आ पाते। जबकि वर्स्टेड में यदि आकार दबाव पड़ता है तो इनका आकार में कोई भी चेंज नहीं आते हैं और वापस अपनी नेचुरल शेप को प्राप्त कर लेते हैं। नेक्स्ट है, वुलन जो होते हैं, ये सॉफ्ट फिनिश इनकी की जाती है, जैसे भाप देना, रोएँ उठाना आदि। जबकि वर्स्टेड को जो होते हैं, उसमें हार्ड फिनिशिंग यूज़ की जाती है। इसके कारण से इनकी सतह जो होती है वो चिकनी हो जाती है। नेक्स्ट है, वुलन जो फाइबर्स होते हैं, उनको अन्य रेशों के साथ में मिलाकर वस्त्र तैयार किए जाते हैं, जबकि इन्हें जो वर्स्टेड होते हैं, इनके साथ में किसी भी दूसरे रेशे को मिश्रित नहीं किया जाता है। नेक्स्ट है जो वुलन फाइबर होते हैं, रे उठे, रोए उठे होने के कारण से इसमें बीच में हवा फंस जाती है और इसके कारण से ये गर्माहट अधिक प्रदान करते हैं, जबकि वर्स्टेड जो होते हैं ऑलरेडी बहुत फाइन क्वालिटी के होते हैं तो अधिक गर्म रहते हैं। और वुलन जो होते हैं, इनसे हम जो फाइबर्स होते हैं, इनसे हम स्वेटर, बनियान, शॉल, प्लोवर, कंबल, कार्डिगन, फ्लेलन और होजरी के सामान बनाते हैं। जबकि वर्स्टेड से जैसे गर्म सूट हैं, चेस्टर्स हैं, कोट हैं, ओवर कोट हैं, शूटिंग जैकेट्स हैं, ये सारे के सारे बनाए जाते हैं। और तो इस तरह से ये दोनों के दोनों जो हैं बहुत ही इम्पॉर्टेंट वो होते हैं। नेक्स्ट है इनकी प्रॉपर्टी, यानी जो वुलन जो रेशा होता है उसकी उसकी क्या गुण पाए जाते हैं, किस तरह की उसमें प्रॉपर्टी पाई जाती है, ये भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। फर्स्ट है टेंसाइल स्ट्रेंथ, यानी इसकी जो है स्ट्रेंथ कैसी पाई जाएगी, तो Woollen has tensile strength seven thousand seventeen thousand to twenty twenty nine thousand I B S per square inch इसमें पाई जाती है। यानी इसमें स्ट्रेंथ जो होती है वो बहुत ज़्यादा अच्छी होती है और ये आसानी से जैसे पहला जो है वो आराम से अपना खिंच जाएगा, इसका स्ट्रेंथ जो होती है वो बहुत ज़्यादा बेटर होती है। नेक्स्ट है elongation. Wool has elongated at break 25 to 35 percent under standard condition of testing. यदि हम इसको एक सामान्य स्तर पर इसको देखें तो इसमें जो है वो एलोंगेट हो जाएगी 25 टू 35 परसेंट एक पर्टिकुलर कंडीशंस पे इसमें जो है वो इसमें चेंजेस आ जाते हैं। नेक्स्ट है इलास्टिक या इलास्टिक प्रॉपर्टी। इलास्टिक प्रॉपर्टी का मतलब होता है इसमें प्रत्यास्था, यानी ऊनी रेशे जो होते हैं, wool is an elastic fibre, it has elastic recovery of 99% at 2% extension and 63% at 25% extension. यानी इस ऊनी रेशों में जो है प्रत्यास्था का बहुत अद्भुत और विलक्षण गुण पाया जाता है। ये अपनी मौलिक लंबाई से 30 टू 40% अधिक खिंच जाते हैं और उसके बाद में वापस अपनी स्थिति में आ जाते हैं। यदि कई बार हमें लगता है कि ये जो है इसमें कुछ चेंजेस हैं तो ये जो है वो वापस अपनी बॉडी, जब भी कोई व्यक्ति इसको पहनता है तो ये आराम से उसके अंदर फिट हो जाएगा, कोई भी व्यक्ति के अंदर ये आराम से आ जाता है। नेक्स्ट है स्पेसिफिक ग्रेविटी, इसकी ग्रेविटी 1.32 होती है। मॉइस्चर रिगेन 60% इसका पाया जाता है और जो है इसके ऊपर जो है उष्णता का या हीट का क्या प्रभाव पाया जाता है ये अलग-अलग देखने को मिलता है। जैसे at 130 degree centigrade it decomposes and turn yellow. यदि 130 डिग्री पर यदि हम इसको गर्म करते हैं तो जो है ये डिकम्पोज हो जाएगा और हानिकारक इस पर प्रभाव पड़ता है और ये पीले रंग का हो जाता है। Wool become weak and loses it its softness when heated to temperature of boiling water for long period of time. यदि हम वुल को लंबे समय तक गर्म पानी में भिगो कर रखते हैं, गर्म उस पर रखते हैं, टेम्परेचर पर रखते हैं, तो उसके तंतु कमज़ोर पड़ जाते हैं और उसमें जो है उसकी सॉफ्टनेस जो होती है वो भी ख़त्म हो जाती है। Effect of age, wool shows little deterioration when with age when stored carefully. यदि जैसे जैसे एज बढ़ेगी, जितना लंबा समय वुल का होता जाता है तो उसमें डिटोरेशन हो जाते हैं, यदि हम कितना भी केयरफुली इसको रखें तो भी। Effect of sunlight, wool is weakened by prolong exposure to sunlight, the wool become discoloured and develop a harsh feel. यानी लंबे समय तक यदि हम धूप में या सनलाइट में उसको रखते हैं तो भी उसका कलर बदल जाता है और एक बहुत अच्छी फीलिंग इसमें नहीं, नहीं आती। Effect of acid, wool is attacked by hot sulphuric acid and decomposes completely. यदि वुल पे सल्फ्यूरिक एसिड का डाला जाता है तो वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है और यदि डाइल्यूट एसिड्स यूज़ किए जाते हैं यदि तो, तो भी उसके कुछ वुल फाइबर्स जो होते हैं वो डैमेज हो जाते हैं। Effect of alkalines, unlike cotton structure of wool is sensitive of alkaline substance. यानी सूती जो कपास के कंपैरेटिवली सूती या कपास सूती वस्त्रों में हम देख रहे हैं या कपास में देख रहे हैं कि अपेक्षा जो ऊन होता है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है और ये अल्कलाइन सब्सटेंस के लिए भी बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है। Wool will be dissolve by caustic soda, caustic soda, soda से डिजॉल्व हो जाता है। The souring and bleaching of wool is carried under low alkalines में इसको यूज़ करना चाहिए। Solution like sodium phosphate, ammonium carbonate which have minimum effect of, यानी सोडियम कार्बोनेट और सोडियम फॉस्फेट जो है वो कम से कम असर इसमें डालते हैं। Effect of insect, the protein of wool is modified from of meat, so it can be easily attacked by moth, grubs and other, यानी इस पे कीड़ों का बहुत ज़्यादा इफेक्ट आता है। Micro organism wool has good resistance to mid mildews and bacterias, यानी जो भी छोटे छोटे जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं वो इसमें बहुत ज़्यादा इफेक्ट इसके ऊपर डालते हैं। इसके अलावा कुछ और भी हीट कंडक्टिविटी है, क्योंकि ये ऊनी वस्त्र ऊष्मा के कुचालक होते हैं और इसलिए इनका जो है बहुत ध्यान से यूज़ में करना चाहिए। यदि हम इस पर इफ़ेक्ट ऑफ एब्रेशन, यानी उन वस्त्रों को यदि रगड़ या हर्षण घर्षण उसके किया जाता है तो भी उनके ऊपर हानिकारक प्रभाव पड़ता है और इनको अच्छे से सॉफ्टली धोना चाहिए, वरना इनके फाइबर जो होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं, यानी बहुत ज़्यादा इनको धोना नहीं, रगड़ के नहीं धोना चाहिए। फिर है क्रीज रेजिस्टेंस इसमें पाई जाती है, यानी इनके रेशे स्किन स्किन प्रतिरोधी होते हैं, इनमें शिकन नहीं पड़ती है और इसमें इलास्टिसिटी और प्रत्यास्थता का गुण होने के कारण से ये क्रश भी बहुत ज़्यादा नहीं होते हैं। यदि हम जैसे ब्लैक एक बार मुट्ठी में दबा के इनको वापस छोड़ें तो ये वापस अपनी शेप में आ जाते हैं। चमक इनमें खूब लशर्स पाया जाता है, यानी भेड़ की किस तरह की क्वालिटी है, उसकी क्या जाति है, कैसा उसका न्यूट्रिशन है, उसका ओरिजिन किस एनवायरनमेंट में रह रही है, उसके अकॉर्डिंगली इसके जो है उसमें कितनी चमक होगी वो भी पाई जाती है। एक और जो चीज़ है इसमें मैं थोड़ा सा इसकी फ़िज़िकल कैरेक्टरिस्टिक्स पे थोड़ा हम लोग फोकस करेंगे। फिज़िकल कैरेक्टरिस्टिक्स जैसे ऊन का रेशा प्रोटीन का रेशा होता है और इसमें कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन के अलावा सल्फ़र भी पाया जाता है और ये सारे के सारे मिलकर कैरोटीन प्रोटीन का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट है इसका जो माइक्रोस्कोप के माइक्रोस्कोप से यदि हम स्ट्रक्चर देखते हैं तो इसके जो रेशियो होंगे वो अनियमित होंगे, इरेगुलर होंगे और बीच वाला जो पार्ट होगा उसमें राउंडेड होंगे, लेकिन जो टेल्स होंगी, दोनों जो सिरे होंगे वो पॉइंटेड होते हैं। नेक्स्ट है इसका जो डायमीटर जो होता है, एवरेज जो होता है, ये पॉइंट ट्रिपल ज़ीरो फाइव से point zero zero one five inch होता है। और ये सभी जो नेचुरल जो फाइबर्स होते हैं जैसे कपास, लिनन और रेशम से ये मोटा होता है। और ये माना जाता है इसका व्यास जितना ज़्यादा कम होगा उतना ही ये बारीक होंगे और उतने ही उत्कृष्ट क्वालिटी के होंगे, और जितना ज़्यादा मोटा होगा उतनी ही इसकी क्वालिटी जो है वो कम होती जाती है। लेंथ जो होती है एक से चार इंच तक होती है और कुछ कुछ जो ऊनी रेशे होते हैं वो सात से आठ इंच तक के भी होते हैं। तो इस तरह से ये जो रेशा एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट रेशा होता है, नेचुरल रेशा होता है और इन पे सब बहुत सारी चीज़ों का प्रभाव पड़ता है, ब्लीचेस का, पसीने का, तो इसको बहुत ही प्रॉपरली हैंडल करना चाहिए। अब है एडवांटेजेस ऑफ वूल फाइबर, क्या क्या इसके लाभ होते हैं। वूल इज़ नेचुरल, रिन्यूएबल है, सस्टेनेबल है, बायोडिग्रेडेबल है और एनर्जी एफिशिएंट है। Wool is safe, flame resistance है, यूवी प्रोटेक्शन है, स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी डिटेक्शन करता है, हाई थर्मल रेजिस्टेंस होता है। Wool is healthy, breathable, humidity control करता है, लो एलर्जिक होता है, टॉक्सिक केमिकल एब्जॉर्प्शन का काम करता है और साउंड रिड्यूसिंग होता है। इस तरह से एक वुल जो है वो बहुत ही नेचुरल फाइबर है और ह्यूमन बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है और बिल्कुल क्योंकि ये मैन नेचुरल है तो और बहुत ज़्यादा इसमें केमिकल्स यूज़ नहीं किए जाते हैं तो स्किन का पर भी इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं आता है। Thank you students. Next मेरी क्लास में आप इसका आ, कैसे हम पूरा ऊन का रेशा, उसके कौन-कौन से स्टेजेस होती हैं, किस तरह से एक एनिमल स्किन से प्राप्त करके बाल को और किस तरह से हम रेशे तक इसको प्राप्त करते हैं, उसके बारे में पूरा आप पढ़ेंगे। तब तक के लिए thank you, have a good day.